उम्र जब हो जाए 75 सार तो खुद का खयाल रखना चाहिए रूज योग करना और कराना चाहिए थोड़ा पसिला दिक पहाना चाहिए जब तुम हो जाए 75 सार तो खुदा स्टचिंग थोड़ा वयाम हो फिर थोड़ा बजन भी उठाना चाहिए फिर थोड़ा बजन भी उठाना चाहिए तरकी बस्त्रिका थोड़ी पाल भाती फेपणों की ताकत बणाना चाहिए जब उबर हो जाए पचत्र सा करके रीड के वयाम पैर हिला शरीर लचिला विबाना चाहिए मसल को पानी डाल या दही से मजबूत कर फिर अर नाच गाना चाहिए पचे लाला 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 जब उमर हो जाए पचत्र सा तो खुद खयाल रखना चाहिए जुमीर और पेर पोदों से जुड़कर प्यान का मंतर भी सीख जाना चाहिए इस उमर में यार दोर सो संग जब फिर दुख दर्बे भूल जाना चाहिए हो जाए जमुग पचत्र साल पचत्र साल कर दो जाए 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 होजना चाहिए झाल झाल